और रायसेन के जल संसाधन मंत्री तुलसीराम सिलावट और स्वास्थ्य मंत्री प्रभुराम चौधरी ने अशोक सागर halali dam का निरीक्षण किया है। मंत्री ने halali dam के समीप स्थित गांव के साथ डूबे इलाके का जायजा लिया और साथ ही साथ ग्रामीणों से चर्चा भी की। इसके साथ ही मौके पर उपस्थित अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। इस दौरान जल संसाधन मंत्री ने बताया कि बांध में गेट नहीं होने की वजह से किसानों को समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। किसानों की फसलें डूब रही हैं और उनका नुकसान हो रहा है। किसानों को मुआवजा दिलाने के लिए मुख्यमंत्री से बात करेंगे। इस समस्या के निराकरण के लिए मुख्यमंत्री ने करीब चौबीस करोड़ की राशि स्वीकृत की है, जिससे पांच गेट का निर्माण कराया जा रहा है। तो देखिए, जिस तरह से लगातार बारिश हो रही है, ऐसे में कहीं ना कहीं बांध टूटने से लोगों के लिए परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में तुलसी सिलावट पहुंचे थे। और अंतागढ़ पुलिस ने निर्माणाधीन पुलिया से सेंटरिया, सेंटरिंग प्लेट चोरी करने वाले तीन चोर को गिरफ्तार किया। बताते चले कि पुलिस ने इनके पास से चोरी किए गए सामान भी जब्त किए हैं और पुलिस का कहना है कि इनसे पूछताछ के बाद कई और चोरियों का खुलासा हो सकता है। पुलिस ने जानकारी के मुताबिक आपको बता दें, बताया है कि परलकोट इलाके केपीवी निवासी ठेकेदार किशोर मंडल ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी कि बीते 6 अगस्त को निर्माणाधीन पुलिया में लगे 50 सेंटरिंग प्लेट की चोरी हो गई है। संदिग्धों से पूछताछ की तो उस, उस पर जानकारी मिली कि चोरी के अलावा कई और चोरियों का भी खुलासा हुआ है।
पूछताछ करने पर इन्होंने ग्राम सोड़े के जो चोरी है उसको कबूल किया और इसके बाद हमने पुनीत राम के बारे में इसका आपराधिक रिकॉर्ड देखा तो पुनीत राम का आपराधिक रिकॉर्ड पूर्व से है 2009 में फेजरपुर और एवं 2015 में बोधघाट थाने में भी इसके चोरी के मामले पंजीबद्ध थे, जिसमें इनको गिरफ्तार करके जेल भेजा जा चुका है। तो आज थाना अंतागढ़ द्वारा द्वारा इस कार्रवाई की जा रही है और फिर कार्रवाई पश्चात जो है इसको रिमांड पे भेजा जा रहा है।